Hello friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी बिल्कुल अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे SAIL के Rourkela Steel Plant 2023 के fitter और machinist के क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। और ये practice_set_6 रहने वाला है। इसके पहले मैंने 5 प्रैक्टिस सेट दे रखा है। और फ्रेंड्स, ये जो practice_set_6 रहने वाला है ये चैप्टर 2 का दूसरा पार्ट है, यानी कि जो चैप्टर 2 हम लोगों ने स्टार्ट किया है, यानी कि इसके पिछले वाले वीडियो में जो चैप्टर 2 है, यानी कि हैंड टूल्स जो चैप्टर है चैप्टर 2, उसको जो स्टार्ट किया तो वो पहला वीडियो था और ये जो है ये चैप्टर 2 का दूसरा वीडियो है। ओके फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स अगर आपको फ्री pdf चाहिए तो आप, आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पे आपको फ्री pdf मिल जाएगा। और आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। और मैंने एग्ज़ाम ओरिएंटेड वीडियोस बना रखा है जो कि खजाना वाला वीडियो के नाम से आपको मिल जाएगा और ये सभी ट्रेडों के लिए है। और फ्रेंड्स, यहाँ से आपके 5 से 6 प्रश्न तो आपके 100% आपके इसी खजाने वाले वीडियो से ही आएंगे ही आएंगे। इसीलिए एग्ज़ाम से पहले इस खजाने वाले वीडियो को देखना बिल्कुल भी ना भूलें। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अगर आपकी तैयारी पक्की होगी तो आपकी सिलेक्शन भी पक्की होगी। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके पिछले वाले वीडियो में हम लोगों ने 1 से 25 तक प्रश्न कर रखा है। अगर, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है उस वाले वीडियो को तो जाकर देख लें, उसके बाद इस वाले वीडियो को देखें। और ये वाला जो वीडियो है ये चैप्टर 2 का सेकंड वीडियो है, यानी कि जो हैंड टूल्स जो चैप्टर है इसका सेकंड वीडियो है। तो हम स्टार्ट करेंगे 26 से। ओके फ्रेंड्स, तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, निम्न में से किस तार गेज से उच्च धारा वहन होगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि 18 एस डब्ल्यू जी। अब आइए इसके बारे में समझ लेते हैं। फ्रेंड, एस डब्ल्यू जी का पहले तो फुल फॉर्म क्या होता है इसको जान लेते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है स्टैंडर्ड वायर गेज होता है। अब इसका स्टैंडर्ड वायर गेज के बारे में भी कुछ पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो इससे धातु के चादर की जो मोटाई जो होती है उसको मापा जाता है। किससे? तो स्टैंडर्ड वायर गेज से। इसका दूसरा पॉइंट क्या है? तो स्टैंडर्ड वायर गेज संख्या के बैक में इसका जो मान होता है वो एम एम में अंकित रहता है। इसका तीसरा पॉइंट क्या है? तो इसमें जीरो से थर्टी सिक्स तक संख्याएं लिखी होती है। ओके फ्रेंड्स, यानी कि जो स्टैंडर्ड वायर गेज जो होता है इसमें जो संख्याएं होती है वो जीरो से थर्टी सिक्स तक लिखी रहती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, लोहे की चादर को सीधा करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि मैलेट। यानी कि मैलेट का प्रयोग किया जाता है किस लिए? तो लोहे की चादर को सीधा करने के लिए। अब आइए मैलेट के बारे में कुछ पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो लकड़ी द्वारा बने हैमर को क्या कहते हैं? तो मैलेट कहते हैं। यानी कि जो मैलेट होता है वो लकड़ी के द्वारा बना हुआ हैमर होता है। इसका दूसरा पॉइंट क्या है? तो इसका दूसरा पॉइंट है, इसका प्रयोग ज़्यादातर धातु की चादर के लिए किया जाता है। किसका प्रयोग? तो मैलेट का प्रयोग। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, निम्नलिखित कारणों में से किसी एक के कारण जोड़ों के ढीलेपन से बचने के लिए ब्रिटानिया जोड़ को सोल्डर करना अनिवार्य है, उस कारण को पहचानें। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि वातावरण में परिवर्तन और कंपन के कारण। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 29, एल्युमिनियम चालक पर सोल्डरिंग के रूप में लेग्स को संयुक्त करने के लिए निम्नलिखित में से कौन से टूल का उपयोग मुश्किल होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि क्रिम्पिंग टूल मुश्किल होता है। अब डिस्कस कर लेते हैं ऑप्शन सी में दिया गया सेंटर पंच, इसके बारे में कुछ पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। तो जो सेंटर पंच जो होता है इसका जो पॉइंट एंगल होता है वो कितने डिग्री का होता है? तो वो 90 डिग्री का होता है। इसी से रिलेटेड दो और होता है, एक होता है प्रिक पंच और एक और होता है डॉट पंच। और यहाँ से प्रश्न बहुत बार पूछा गया हुआ है, यानी कि ये तीनों पंच से प्रश्न तो पूछा ही जाता है, इसलिए सभी का पॉइंट एंगल अच्छे से याद कर लें। तो प्रिक जो पंच जो होता है इसका जो पॉइंट एंगल होता है वो कितना होता है? तो वो 30 डिग्री होता है। उसके बाद है डॉट पंच, तो डॉट पंच का कितना होता है? तो 60 डिग्री होता है।
ओके फ्रेंड्स, तो आइए एक बार और देख लेते हैं। तो सेंटर पंच का जो पॉइंट एंगल होता है वो 90 डिग्री का होता है। प्रिक पंच का कितना होता है तो 30 डिग्री का होता है। डॉट पंच का कितना होता है तो 60 डिग्री का होता है। और ये तीनों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, खजाने वाले वीडियो में मैंने इसके बारे में बता रखा है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाकर देख लें, क्योंकि जितने भी सारे खजाने वाले वीडियो मैंने प्लेलिस्ट में डाल रखा है, यानी कि अपने चैनल पर डाल रखा है, उन सभी को आप अच्छे से देख लेते हैं तो आपका पाँच से छः प्रश्न तो कम से कम पाँच से छः प्रश्न तो हंड्रेड परसेंट आपका वहीं से यानी पूछा ही जाता है। यानी कि इसी खजाने वाले वीडियो से ही पाँच से छः प्रश्न तो हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। इसीलिए इसे बिल्कुल भी मिस ना करें, एग्जाम से पहले इस खजाने वाले वीडियो को देख कर ही जाएं। ओके फ्रेंड्स, आएगा ही आएगा। आइए अब जो अगला प्रश्न है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, हथौड़ा मूलतः एक प्रवर्धक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि बल का प्रवर्धक है। कौन? तो हथौड़ा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, सामान्य कार्य हेतु एक बेंच वाइस, एक बेंच वाइस की ऊंचाई पर निर्धारित करते हैं, यानी कितने सेंटीमीटर पर निर्धारित करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि 106 सेंटीमीटर। यानी कि सामान्य कार्य हेतु जो बेंच वाइस होता है वो 106 सेंटीमीटर ऊंचाई पर निर्धारित करते हैं। अब आइए कुछ इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं बेंच वाइस जो है इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो बेंच वाइस का पहला पॉइंट क्या है? तो इसका पहला पॉइंट है इसको, यानी जो बेंच वाइस होता है इसको समानांतर वाइस भी कहते हैं। किसको? तो बेंच वाइस को। इसका दूसरा पॉइंट क्या है? तो इसका दूसरा पॉइंट है सभी प्रकार के चीज़ों को पकड़ने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसका पहला पॉइंट क्या था? तो बेंच वाइस को समानांतर वाइस भी कहते हैं। और इसका दूसरा पॉइंट क्या था? तो सभी प्रकार के चीज़ों को पकड़ने के लिए हम बेंच वाइस का प्रयोग करते हैं। तो I hope ये वाला भी पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, निम्नलिखित में से कौन सा बेंच वाइस के लिए सही नहीं है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि वर्क के बेंच पर वाइस को एक नट बोल्ट व्यवस्था से फिट किया जाता है। ये वाला जो पॉइंट है ये क्या है, तो बेंच वाइस के लिए सही नहीं है और बाकी सब सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33, ऊर्ध्वाधर, क्षैतिज या कोणीय स्थिति में जॉब के ग्रिपिंग के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला जो वाइस है वह है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि सर्वात्रिक मशीन वाइस। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34, बेंच वाइस को समानांतर जबड़ा वाइस कहा जाता है क्योंकि? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसके मूल जबड़े स्थिर जबड़े के समानांतर चलता है, इसीलिए बेंच वाइस को समानांतर जबड़ा वाइस कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35, वाइस क्लैंप का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि परिष्कृत पृष्ठ को सुरक्षित रखने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36, धातु ट्यूबों और पाइपों के काट को रखने के लिए निम्नलिखित वॉइस में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि पाइप वॉइस का प्रयोग किया जाता है। अब आइए फ्रेंड्स, जो ऑप्शन ए में दिया गया है पिन वॉइस, इसके बारे में कुछ पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो यह वॉइस अत्यंत महीन तारनुमा जॉब को पकड़ने के काम आता है। कौन? तो पिन वॉइस। इसीलिए इसे क्या कहा जाता है? इसीलिए इसे पिन वॉइस कहा जाता है क्योंकि ये अत्यंत महीन तारनुमा जॉब को पकड़ता है। इसका दूसरा पॉइंट क्या है? तो इसका प्रयोग छोटे इंस्ट्रूमेंट को पकड़ने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37, निम्नलिखित में से कौन से नट का उपयोग दस्ती वॉइस हेतु किया जाता है?
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि विंग नट। यानी कि विंग नट का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो दस्ती वाइस हेतु किया जाता है। अब आइए विंग नट के बारे में कुछ पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। तो जो विंग नट होता है उसे फ्लाई नट भी कहा जाता है। इसका दूसरा पॉइंट क्या है? तो इसका दूसरा पॉइंट है इसको, इसको प्रयोग यानी कि इसका जो प्रयोग होता है वो हेक्सा फ्रेम में होता है। यानी कि जो हेक्सा फ्रेम लगा हुआ होता है उस, उसमें इसका यानी कि इस विंग नट का प्रयोग होता है ब्लेड को टाइट या फिर ढीला करने के लिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38, इंजीनियर के वॉइस का अमाप किसके द्वारा विनिर्दिष्ट है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि जॉ की चौड़ाई से, यानी कि जॉ की चौड़ाई द्वारा निर्दिष्ट है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39, वाइसों का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि वर्क पीस को धारण करने के लिए वाइसों का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 40, बेंच वाइस तकुए में होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि वर्गाकार चूड़ी है, यानी कि जो बेंच वाइज होता है इसमें वर्गाकार चूड़िए होती है। अब आइए फ्रेंड्स जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, वहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे कि एकमे चूड़ी है, तो एकमे जो चूड़िया है, चूड़िया जो है यानी कि एकमे जो थ्रेड है, इसका एंगल कितना होता है? तो इसका जो एंगल जो होता है वो 29 डिग्री का होता है और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद फ्रेंड्स जो वर्गाकार चूड़ी है यानी कि जो स्क्वायर थ्रेड है, इसका एंगल कितना होता है? तो इसका जो एंगल है वो 0 डिग्री या 90 डिग्री होता है। और जो बेंच वाइज होता है उसमें वर्गाकार चूड़ी यानी कि स्क्वायर थ्रेड का उपयोग किया जाता है, ये भी आपको याद रख, रखना है। उसके बाद फ्रेंड्स है ऑप्शन सी में बट्रेस चूड़ी है यानी कि बट्रेस थ्रेड, इसका एंगल कितना होता है? तो इसका जो एंगल होता है वो होता है 45 डिग्री होता है। फ्रेंड्स ये तीनों जो पॉइंट है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पर भी मैंने यानी खजाना वाले वीडियो में इस पर भी मैंने वीडियो बना रखा है। ओके फ्रेंड्स, अब आइए अगला जो प्रश्न है उसको डिस्कस कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41, हाथ वाइस यानी कि हैंड वाइस का प्रयोग इसे पकड़ने के लिए किया जाता है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि बहुत छोटे, बहुत छोटी वस्तु को पकड़ने के लिए हाथ वाइस यानी कि हैंड वाइस का प्रयोग किया जाता है। अब आइए फ्रेंड्स, जो हैंड वाइस है इसके बारे में भी कुछ पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि जो हैंड वाइस होता है इसका बॉडी जो होता है वो किस मटेरियल का बना होता है, तो वो माइल्ड स्टील का बना हुआ होता है। इसका दूसरा पॉइंट क्या है, यानी कि हैंड वाइस का दूसरा पॉइंट है, इसका जो साइज जो है वो जबड़े की चौड़ाई से लिया जाता है। किसका, तो हैंड वाइस। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42, पाइप वाइस पाइप को पकड़ती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि चार बिंदुओं पर पकड़ती है। अब आइए पाइप जो वाइस है इसके बारे में कुछ पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि इसके दोनों जबड़े ढालवा स्टील जो होता है इसके बने होते हैं। इसका दूसरा पॉइंट क्या है, तो इन्हें ऊष्मा उपचार के द्वारा हार्ड किया जाता है। किसका, किसको, तो पाइप वाइस को, यानी पाइप वाइस के जबड़े को। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43, ए ग्रेड का 50 एम एम लंबा भी ब्लॉक जो 50 से 40 एम एम व्यास के कार्य को पकड़ सकता है वह कहलाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि भी ब्लॉक 50 बटे फाइव फोर्टी ए कहलाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, बेंच वाइस के एक वर्गाकार चूड़ीदार पेंच ढाले जाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि मृदु इस्पात के ढाले जाते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45, बेंच वाइस स्पिंडल किसका बना होता है? यानी कि जो बेंच वाइस जो होता है इसका जो स्पिंडल जो होता है स्पिंडल वो किस मटेरियल का बना हुआ होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि मृदु स्टील का बना हुआ होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46, नर्म क्लैंप को बेंच वाइस में धातु चादर की क्लैंपिंग में उपयोग किया जाता है क्योंकि तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यह उच्च यथार्थता या शुद्धता देता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47, बेंच वाइस के स्पिंडल में किस प्रकार के थ्रेड कटे होते हैं या फिर काटे जाते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि स्क्वायर थ्रेड काटे जाते हैं। और इसका एंगल कितना होता है? तो इसका जो एंगल होता है वो 0 डिग्री या फिर 90 डिग्री होता है, दोनों होता है। और एकमी का, एकमी थ्रेड का कितना होता है? तो एकमी थ्रेड का होता है 29 डिग्री होता है। उसके बाद फ्रेंड्स है बटरेस थ्रेड का कितना होता है? तो बटरेस थ्रेड का 45 डिग्री होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48, जब प्लेटों में दांते क्यों कटे होते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि जॉब की पकड़ बनाने के लिए काटे होते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49, वी ब्लॉक किस मटेरियल का बना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि कास्ट आयरन का बना हुआ होता है। कौन? तो वी ब्लॉक। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50, डबल लेवल वी ब्लॉक में कितने भी ग्रुप होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि 2 होते हैं, यानी कि डबल लेवल वी ब्लॉक में 2 भी ग्रुप होते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई भी नोटिफि-, नोटिफिकेशन उसका मैसेज आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और फ्रेंड्स अगर आपको फ्री pdf चाहिए, फ्री pdf, तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं और आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। और आपको तो पता ही है कि खजानों वाला जो वीडियो है, यहाँ से फ्रेंड्स 5 से 6 प्रश्न तो आपके 100% पूछे ही जाते हैं और ये तो कम से कम हुआ, इससे ज़्यादा भी प्रश्न पूछा जा सकता है। इसीलिए इस खजाना वाला वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें। एग्जाम से पहले इस वाले वीडियो को देख कर ही जाएं, ये सभी ट्रेडों के लिए है। Okay friends, thanks for watching.